राजस्थान के जोधपुर एयरबेस पर गुरुवार को बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति 2024 का दूसरा चरण शुरू हो गया है। 29 अगस्त से 14 सितंबर तक होने वाले इस हवाई अभ्यास में भारत समेत सात देशों की वायुसेनाएँ हिस्सा ले रही हैं। जोधपुर के आसमान में पहली बार दुनिया के सबसे ताकतवर अमेरिकी वायुसेना प्रमुख जनरल डेविड डब्ल्यू एल्विन, ऑस्ट्रेलियाई वायुसेना प्रमुख एयर मार्शल स्टीफन चैपल, जापानी एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स के प्रमुख general Hiroaki Uchikura, UAE defence force के chief of staff lieutenant general Issa Al Mazrouei और भारतीय वायुसेना प्रमुख एयर मार्शल वीआर चौधरी विमान उड़ाएँगे। खास ये है कि यूएस चीफ हमारा स्वदेशी लड़ाकू विमान तेजस उड़ाएँगे। सुखोई, राफेल जैसे विमानों का प्रदर्शन भारत करेगा। जोधपुर एयरबेस पर 29 अगस्त से 14 सितंबर तक सात देशों के विमान ताकत दिखाएँगे। संयुक्त युद्धाभ्यास की शुरुआत 30 अगस्त से शुरू होगी और 12 सितंबर को सभी देशों के एयर चीफ जोधपुर आएँगे। मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज के लिए मित्र देशों के एयरक्राफ्ट जोधपुर आ चुके हैं। जापानी एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स का कार्गो विमान पहुँच चुका है। इसकी शुरुआत दो सप्ताह पहले से हो चुकी थी। जापान के अलावा US, Australia, Greece, UAE, Hungary की वायुसेना का दल पहुँचा है। युद्धाभ्यास में यूएस का एफ अठारह, जापानी एफ दो, यूएई एफ सोलह, यूएस का ए दस थंडरबोल्ट, यूएससी एक सौ तीस जोधपुर एयरवेज पहुँच चुके हैं। इस एक्सरसाइज में एमआरटीटी भारतीय सुखोई तेजस तीस M K I, Rafale, Jaguar, Mirage, Hawks, Prachand, MiG अठहत्तर पिछौरा नुमाइश होगी। उनतीस अवैक्स, आईएल और आकाश मिसाइल की स्वदेशी हथियारों की वैश्विक मंच पर तरंग शक्ति एक्सरसाइज के माध्यम से भारत वैश्विक मंच पर अपने स्वदेशी हथियारों की नुमाइशन करने जा रहा है। पहली बार विश्व की शक्तिशाली airforce के समक्ष स्वदेशी फाइटर तेजस और अटैक हेलीकॉप्टर प्रचंड की ताकत जलवा दिखाएगा। इसके अलावा आगामी दो विकसित भारत तहत दुनिया के सामने शक्तिशाली airforce का प्रदर्शन करना है। वायुसेना के अनुसार एक्सरसाइज के दौरान within visual range combat mission, BVR mission, large force engagement, air mobility operations, dynamic targeting, air to air refuelling mission, combat search and rescue, high value aerial asset protection and busting और mix formation air to air refuelling mission का अभ्यास किया जाएगा। एक्सरसाइज दौरान DRDO, on ordnance factory board, HAL, defence PSU और प्राइवेट कंपनियाँ स्वदेशी हथियारों और सैन्य उपकरणों की प्रदर्शनी भी आयोजित होगी। वायुसेना ने कुल इक्यावन मित्र देशों की वायुसेनाओं को तरंग शक्ति में हिस्सा लेने के लिए निमंत्रण दिया था। इनमें से 31 देशों की वायुसेनाएँ भारत में बहुराष्ट्रीय एक्सरसाइज में हिस्सा भाग ले रही हैं।